हलो मित्रों जै मातादी दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप सभी के जीवनकाल में जो बड़े भयंकर घटना होने वाली हैं आपने कभी सोचा नहीं होगा जी हाँ दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आप से जलने वाले आपको बहुत बड़े सड्यंत्र में फसाने जा रहे हैं वक्त रहते अगर नहीं समझे तो इज़त पूरी मिट्टी में मिल जाएगी यह लोग पूरी इज़त को मिट्टी में मिला देंगे पूरे समाज में आपका नाक कट जाएगा जी हाँ दोस्तों हमारा ये भविस्यवानी पत्थर का लकीर है यह कभी गलत नहीं होगा आने वाले 24 घंटे का समय आप सभी के जीवनकाल का सबसे बड़ा और महत्पून समय यह समय आपको बड़ी खुसकवरी मिलने वाली हैं बेस तो इन सभी के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही आवस्क होगा इसलिए आज की इस वीडियो को आप ध्यान से अंत तक देखिएगा क्योंकि दोस्तों इन में हम आप सभी के सारे महत्पून जानकारी बताने वाले हैं जिने आपको आने वाले 24 घंटों के अंद जानी बहुत आवसक है अन्यता आप लाब से वंचित रह सकते हैं और अगर यह मोका आपके हाँ से चला गया तो जीवन वर अपसोस रहने और अपसोस करने के सिवा कुछ नहीं बचेगा जी हां दोस्तों यह कोई साधारन बात नहीं है यह बहुत बड़ी बात है जो मैं आ मैं आपके सामने पेस कर रहा हूँ तो दोस्तों इस विशय पर बात करते हैं साथ विशय में हम बात करेंगे साथ ही माता भध्रकाली के सच्चे भकit पूरी भक्ति भाव के साथ माता को yad करते हुए comment box में जै माद्रूगे अवस्य लिखें और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें मा भदरकाली आपके उपर हमेशा किरुपा बनाए रखेंगी इसी के साथ मित्रों मादुरुगा जिसके साथ भी मादुरुगा होती है उसका कोई भी बाल भी पाका नहीं कर सकता है तो दोस्तों आगे इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि आपके जीवन में धन क्यों नहीं आ रहा क्या वज़ा है इस बात की हम क्या आपके धन संपत्ति को किसी ने बांद रखा है या फिर आपके किसी ने आप पर बुरी निजर कर दी है या काला साया आप लोगों के भाय भारा माहौल में देखने को मिलता है क्यूं आप लोगों को डर लगा रहता है क्यूं आप लोगों को जो भी मिलता है वो आप लोगों से तुरंत ही छीन जाता है आपका सच्चा प्यार भी आप से दूर हो जाता है क्यूं आप लोगों के घर परिवार में ग्रिकलेस बने रहते हैं क्या किसी ने कोई जादू टोना कर दिया है या फिर आपके किस्मत ही खराब चल रही है हम धीरे धीरे हर एक पॉइंट पर विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं इस बात को आपको गहराई से समझने वाला होगा इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आप अपनी मास से सचा प्रेम करते हैं तो इस वीडियो को लाइक अवस्य ही कर दिये होंगे दोस्तो एक खास बात हम आपसे कहना चाहते हैं हम जो भी जानकारी आप सभी के लिए लाते हैं बहुती छानबीन करने के बाद लाते हैं बहुती मेहनत करना पड़ता है और इन सभी के लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं हम बस आपसे इतना निवेदन करते हैं कि आप चैनल को सस्क्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ और हमारे फैमली का हिस्सा बन जाएं इतना ही हम आपसे चाहते हैं तो दोस्तों अब हम बात करते हैं दोस्तों हम काफी समय से देख रहे हैं कि आपकी रासी के जितने भी जातक हैं आपके जीबर में बहुत जादा दुखी हैं बहुत परिसान हैं बार बार इन लोगों को परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है कई कश्ट जहेलने पड़ रहे हैं और बहुत सारे जातक ऐसे ही सवाल करते रहते हैं कि इतनी मेहनत करने के बाद भी हमें सफलता प्राप्त क्यों नहीं हो रही है हमारे पास धन संपति क्यों नहीं आ रहा है हमारा काम धन्दा सब ठप क्यों पड़ गया है नए काम धन्दे जो कि सुरू करते हैं उनमें भी अच्छे संकेत प्राप्त नहीं हो रहे हैं नोकरी में भी बहुत समस्याएं आ रही है, कम उम्र के जातकों की नोकरी भी नहीं लग पा रही है, बिर्जगारी बहुत प्रिसान कर रही है, परिवारिक महौल भी अच्छा नहीं चल रहा है, परिवार में बहुत अधिक नकरातमकता फैली है और लव लाइफ भी हो गई है, क्या इसका कारण है, क्यों इतनी प्रिसानी हो रही है, इसी प्रकार के कई सवाल इसरासी के जातक हमेशा प्रिसान रहते हैं, और आप भी इसी तरीके के सवाल से बहुत जादा प्रिसान होंगे, इन सभी के सही और सटीक जबाब अब तो आपको प्राप्त नही पता दे कि आपकी जो ग्रह इस्तिती है वो काफी अच्छी चल रही है, आपके कुसल मंगल याणि ग्रहों की इस्तिती की वज़ा से आपको कोई भी परिसानी नहीं आ रही है, जी हाँ दोस्तों, यह अवस्य ही आपके लिए चोकानी वाली वाद होगी, लेकिन तब भी हम आ आपको कोई परिसांद कर रहा है कि जीबन में इतनी संकट आ रही है तो दोस्तों हम आपको बता दें कि हमारे जीबन में जो संकट आते हैं उनके कारण केवल ग्रह दोस नहीं होता इसके कारण और भी होते हैं कुछ हमारे द्वारा ही की गई होती है और कुछ हमारा नसीब हमारा इस्वर्ते करता है जो हमारे पिछले जन्मों के प्रारमब पर आधारित होता है और गलतिया हम स्वेंग करते हैं और जो हमारे इस जन्म में आने वाली विधाओं और अच्छे समय को रोक देती है लेकिन दोस्तों आपका आने वाला समय बेहदी चमतकारी बेहदी बहुत ही सुन्दर बेहदी खुश्यों से भरा हुआ रहेगा इस बात का हम आप से वाता कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पूरा देख ले करना पड़ता है और संकट हमेशा खड़े रहते हैं कौन जी ऐसी आदते हैं गलतिया हैं जिनकी वज़ए से बार बार आपको घाटा मिल रहा है धन की फ्राप्ती नहीं हो रही है लोग हमेशा आपको धोखा दे रहे हैं बार बार आपका पैसा फश रहा है काम धंदा वे से नहीं चल रहा है कई बार तो ऐसा भी देखा गया है कि लोग आपको अक्सर धोखा दे देते हैं जी हां दोस्तों और हम जानते हैं कि धोखा खाने के बाद कैसा लगता है उससे उस पर भी यदि कोई अपना ही हमें धोखा दे जाए तो और उससे जादा बूरा लगता है मन से ऐसी गलती है जो हमेशा आप तोहराते रहते हैं तो सबसे पहली गलती आपके यह है कि आप अपने आसपास अपने घर परिवार में एक नगरात्मक वातावरन बना के रखते हैं और एक सगरात्मक वातावरन हमेशा नगरात्मक चीजों के आकरसित करती है इसलिए आप हमे आपके अंदर एहंकार की भावना भी पाई जाती है जो आपके लिए बहुत खतरनाक है आपके लिए एक नगरात्मक पातावरन को तयार कर दिती है यह आपके बहुत बड़ी गलती है दोस्तों हम जानते हैं आप लोगों के जीवन में थोड़ा कठिन समय अभी चल रहा है आप और जादातर समय अपने कारिश्यत्र पर ही विताते हैं दिन भर अपने कामों में वैस्त रहते हैं और अपने लिए समय निकाल ही नहीं पाते हैं सुखों और खुस्यों का आनंद का अनुबव ही नहीं कर पाते हैं जिसकी वज़ा से धीरे धीरे आपके एक खिन्नस की भावना क्रोध का रूप ले लेती है और यह क्रोध आपको अपनों पर ही निकालना पड़ता है यानि अपने ही अपनों पर ही आप ये कुरोध को निकालते हैं यानि कि जिन लोगों पर आपको गुस्टा आ रहा है उन पर आपका कुरोध नहीं निकल कर ऐसी जगा निकलता है जहां इसे नहीं निकलना चाहिए यानि कि आपके अपनों पर आपके घर में आपके भाई बहनो या फिर आपके माता फिता या फिर आप अपने ही जीवन साथी पर कुरोध करने लगते हैं और यही कारण बनता है कि जब आपके घर के लोग ही आपका धोखा देने लगते हैं आपसे दूर भागने लगते हैं, आपसे जूट बोलने लगते हैं, आपसे बचने की कोशच करते हैं, जिससे आपके घर में एक नकारात्मक बातावरन त्यार हो जाता है, और यह नकारात्मक बातावरन ही आपको आपके सफलता प्राप्त करने से रोक रहा है, जी हाँ दोस् आपके जीवन में खुश्यों की शुरुवात हो जाएगी, आपके सुभागे की शुरुवात हो जाएगी, हमें जो हमें तो आप सबसे पहले आपको सुभा भगवान सुरिदेप को अर्ध देना है और चांदी की एक अंगूठी धारन कर लिए हैं जिससे आपका चंदर प्र में परिवार में सुख और सांती का माहौल निर्मित होगा और आपके आसपास एक सकरात्मक उर्जा का निर्मान होगा, दोस्तों यकीन मानिए, यकीन जानिए कि छोटी छोटी बातों से ही आपके जीवन में इतने बड़े बदलाव आएंगे कि किसे चमतकार से कम नहीं हो मानों की चमतकार ही हो जाएगा, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा, हम जानते हैं कि आपके जीवन में बहुत कश्ट चल रही है, आप मान्सिक और सारे रिक दोनों ही इस्तितियों में बहुती बुरी तरह से परिसानियों से गरसित रहते हैं, लोग आपको पुन वातावरन को बदल कर रखते ना है, अपने मा के दुखो को, अपने मा के कश्टू को किसी को बताना नहीं है, इसे किसी के सामने चाहिर नहीं करनी है, जब भी आप अपने घर परवेश करें, तो मुस्कुराते हैं परवेश करें, घर के लोगों को अपनी और आकरशित उनसे बुरा समय होता है तो रिष्टे नातों के मामलों में आपके जीबन में उतल पुतल हमेशा मची रहती है कि आपके अपने ही धोखा देने के बाद हमेशा यही आरोप लगाते हैं कि आप रिष्टों को निभाना नहीं जानते हैं आपको गुसा बहुत आता है आप अपने क्रोध पर काबू नहीं कर पाए जिसकी वज़ा से आपके साथ कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आप अपने प्रेमियों पर अपने लोगों पर ही क्रोध कर जाते हैं लेकिन आप इसे अपना हग समझते हैं और दूसरे पर आप आरोप लगा देते हैं और आप से दूरी बना लेते हैं दोस्तों हम जानते हैं कि आप बहल ही नर्म दिल के इंसान है आप किसी को तकलीफ में नहीं देख सकते हैं जब भी आप किसी को तकलीफ में दुख में देखते हैं तो तुरंत उसकी मदद करने के लिए खड़े हो जाते हैं चाहे वह इंसान आपका अपना हो या पराया हो आप सभी मदद करते हैं अपनी छमता के अनुसार करते हैं कभी-कभी तो अपनी छमता से भी ज़्यादा कर देते हैं यदि आपका अपना, कोई आप से मदद मांगे, तो आप आधी रात को भी उसके लिए तयार हो जाते हैं, जी हाँ दोस्तों, दोस्तों लेकिन ऐसा देखा गया है, जब आपका बुरा समय आता है, तो आपको जोरत पड़ती है, दोस्तों की, लोगों की, अपनों की, तो आप लोगों की मदद के लेने से कोशिश करते हैं, रुपए पैसे मांगते हैं, उधार मांगते हैं, तो आपका कोई भी मदद नहीं करता है, नहीं किसी प्रकार से आपकी धन समपत्ति की और से भी मदद की जाते हैं, यहां तक कि ऐसा भी देखा गया है कि जब आप अपना ही दिया हुआ रुपिया बुरे समय में लोगों से मांगते हैं तो आपको अनाप सनाप जबाब मिलती है बुरा भला कहते हैं रुपए पैसे तो आपको वापस नहीं मिलता लेकिन आपके रिष्टे और खराब हो जाते हैं इस बात से आप बहुत दुखी रहते हैं आपका मन खराब हो जाता है आपकी सबसे बड़ी दुखों में से एक दुख यह भी है कि आपके रिष्टे सिर्फ आपका स्वार्थ देखते हैं आपका मतलब सीधा करके आपसे दूर हो जाते हैं तो दोस्तों अब आपको आपको ही पता लगानी होगी क्योंकि यह कोई और आपको किसी भी कीमत पर बता नहीं सकता किसी भी हालत में पता नहीं लगा सकता यह आपकी अपनी अनुभवव और आधारित होगा यदि आपका किसी व्यक्ति के साथ किसी रिष्टे में अच्छा अनुभव है तो आपका अच्छा सा रिष्टेदार वो आपका अपना है और सबसे बड़े पहचान यही होती है दोस्तों की जो हमेशा हमारा बुरे समय में साथ देता है वही हमारा अपना होता है इस दुनिया में रिष्टे नाते जैसी कोई चीज नहीं होती जहां हमारा सगा रिष्टेदार हमें दोखा दे जाता है वहीं कोई पराया छोड़ कर हमारी मदद कर जाता है तो वह पराया ही अपना हुआ और वह रिष्टिदार की आपका दुश्मन हुआ इस बात को हमेशा याद रखना है और एक चीज आपको याद रखनी है एक बात जिस इनसान ने धोखा दे दिया उससे आपको हमेशा के लिए दूरी बना कर रखनी है सतरक रहना है क्योंकि जो एक बार आपको बुरे समय में धोखा दे चुका है वो दोबारा आपका बुरा स प्रेम जीवन के बारे में बात करेंगे और नौकरी के बारे में बात करेंगे तो दोस्तो वीडियो बहुत ही important है तो वीडियो को आप जरूर देखिएगा ठीक है चलिए वीडियो थोड़ी लंबी जरूर होगी लेकिन ये आपके जीवन से जुड़ी आपके प्रेम से इसलिए आपसे अनुरूत करेंगे, कि आप विडियो को पूरा जरूर देखिएगा, तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं, कि हम बात करेंगे कि आप कैसे आप अपने सच्य प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं, और यदि आपकी प्रेम जीवन में किसी प्रकार की समस्या चल रही है, तो उस समस्या को आप कैसे दूर कर सकते हैं, और यदि आपकी नौकरी अच्छी नहीं चल रही है, या फिर आपकी नौकरी लग ही नहीं रही है, आपको मिल ही नहीं रही है, तो आपको एक अच्छी नौकरी कैसे मिलेगी, और आपकी नौकरी मिलने के बाद अच्छी नही कि आपकी रासी के जादकों में सबर नाम की कोई चीज नहीं होती, ज्यान से सुनिए, जी हां दोस्तों यदि आप सबर बना भी लेते हैं तो थोड़ा बहुत ही टिकते हैं और फिर से तूट जाते हैं, यानि आपके अंदर सबर नहीं देखा जाता और यह आपके सबसे बड इस वज़ा से आप बीना सोचे समझे जल्दबाती में बहुत सारे कारिक कर जाते हैं जिनका हर जाना आपको बाद में आपको चुकाना पड़ता है आप बहुत प्रिसान हो जाते हैं आपने अपने जीवन में बहुत से ऐसे कारिक किये होंगे कर दिये हैं जिनमें यदि आप सबर से काम लेते तो आप आज कहीं और ही होते जी हाँ दोस्तों आप विचार करके देखिए तो आपको सबर का साथ देना है इसी के साथ मैं आप से ये कहूँगा कि मैं जो भी बाते बता रहा हूं वो गलत है या सही जरूर कमेंट बाक्स में बताईएगा क्या आपके साथ ये सारी बाते नहीं हो रही है जरूर बताईएगा कमेंट बाक्स में दोस्तों आपकी रासी में एक अजीब बात है और तो आप आज कहीं और होते हैं जी हाँ दोस्तों आप विचार करके देखिए तो आपका सब्र का साथ देना है इसी के साथ साथ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि जिन में भी सब्र होता है जो भी सब्र करते हैं वह कहीं और ही होते हैं कुछ लोगों में इतना अधिक सब्र होता है वह उन चीजों को भी मिस कर जाते हैं तो उन्हें प्राप कोई बड़ा मौका उनके हाथ के सामने से गुजर जाता है उसको लाब भी नहीं ले पाते हैं दोनो प्रकार के गुन आपकी रासी में पाई जाती हैं या तो आपके अंदर सब्र बहुत कम है या फिर आपके अंदर सब्र रख कुछ बहुत ही जादा होता है दोनों ही इस्तितियां कराब है इस इस्तिति में आप जल्दबाजी में काम कर जाते हैं और दूसरी इस्तिति में आप सर पर विचार करने लग जाते हैं यानि मोके का सहील आप आप किसी भी परस्तिती में उठा नहीं पाते हैं तो दोस्तों कमेंट करके आप एक बार विचार करते रही है ठीक है और कमेंट गरके आप एक बार जरूर बताना कि आप किस तरह के इंसान है क्या आप जल्दबाजी में फैसला लेते हैं या फिर कुछ ज्यादा ही सूच विचार करते हैं किस प्रकार के इंसान आप हैं कार में बहुत जल्दी उपर जाना चाहते हैं और बहुत जल्दी ये धनलाब करना चाहते हैं लेकिन दोस्तों आपको समझना होगा कि कोई भी बड़ा कारी इतनी जल्दी नहीं हो सकता हर चीज को अच्छी तरह से होने में समय लगता है और इनको फल फलधार पेड़ बनने म कम देगा उसमें समय लगेगा तो सभर एक सही बात तो सही मात्रा में किया गया सबर ही सही शफलता प्रदान करता है जिसमें हमें सही फैसला लेने का अवसर प्रापत होता और दिमानी से लिए फैसलक है धीरे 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 हमें सफलता के सीड़ी पर चलते हैं इसलिए दोस्तों आप से यह निवेदन करूंगा कि आप जो भी वैपार करें जो भी काम करें उसमें थोड़ा सा समय दें और सबर के साथ काम करते रहें और दोस्तों एक और कमी है आपकी रासी में और यह है कि व बहुत सारे काम चोड़ देते हैं यह बहुत बड़ी गलती है दोस्तों आपको लगतार प्रियास करते रहना होगा यदि आपको किसी कारी को करने में शुरुवात में सफलता प्राप्त नहीं हो रही है या फिर छोटी मोटी सफलताएं ही प्राप्त हो रही है तो आप बिल्कुल परिसान ना हो जाए आज की छोटी सफलताएं कल की बड़ी सफलता बनेगी और आपको बहुत उंचाई तक ले कर जाएगी तो आपको सबर से काम करना है सबर की नेजर से देखने है और फिर उनके जीवन में आपको एक नई शुरुवात देखने को मिलेगी और दोस्तों और आप लोगों में यह है कि एक बहुत बड़ी बात यह है कि जुरासी के जातक हैं वह सबसी बड़ी बात यह है कि उचित बैठी है वह यह है कि आपको इस्वर हमेशा बचा कर रखते हैं किसी भी बड़ी दुरगटना से किसी भी बड़ी विपत्ती से आपको कोई बड़ा नुकसान नहीं होता है आपको थोड़ी बहुत छोटी या बड़ी परिसानिय चोटी मोटी परिसानिय आ जाती है लेकिन आपका हाद इस्वर हमे के बाद भी और हर बार नुकसान और घाटा उठाने के बाद भी रिष्टे नाते में भी धोखा खाने के बाद भी इस रासी के जातक आसानी से हार नहीं मानते इस रासी के जातक लड़कर और अपने जीत को हासिल करते हैं और सही मार्क पर ले जाने के पूरी पूरी कोस्त करते हैं भगवान हमेशा आपका साथ देते हैं और दोस्तों आपकी रासी के जातक में हिम्मत भी बहुत जादा होता है और जजबा जो है वह कम नहीं होता है इस रासी के जातक आसानी से हार नहीं मानते हैं और एक नई शुरुआत करते हैं इनका जजबा भी यही हिम्मत इनको एक दिन बुद्धिमान और शक्षम बना देती है फिर यह बाद में मुड़कर कभी पीछे नहीं देखते हैं और इनकी सफलताएं क्या कहूं मैं इनकी सफलताएं भी बहुत उची होती हैं इनका सवभाव और बुद्धिमानी भी बहुत उचे अस्तर की हो जाती हैं अब एक आखरी बात हम आपको बताएंगे कि आपको अपने गुप्त राज किसी को भी जाहिर नहीं करनी है जी हां हम तो ऐसा देखा हमेशा ऐसा देखा गया है या आपकी रासी के चातक हमेशा अपनी राज खुद ही जाहिर कर देते हैं कभी भावनाओं में बहकर या फिर किसी आवेश में आकर अपनी राज दूसरों को बता देते हैं फिर बाद में नुकसान उठाना पड़ता है आपको यह बात नहीं समझ में आती हैं, नहीं समझ पाते हैं कि लोग आपका फायदा उठाना चाहते हैं, आपके दूसमन आपकी बातों को जान कर आपके राज को जान कर आपको बुरी तरीके से लाब उठाते हैं, आपका सोशन करते हैं, तो आपको अपने गुप्त राज, गुपत रहस्य किसी को भी नहीं बतानी, किसी भी कीमत पर नहीं बतानी है और एक बात, आपको जब सफलताओं प्राप्त होनी शुरू हो जाती हैं तो आप अपनी छोटी-छोटी सफलताओं का गुनगान करने लगते हैं बखान करने लगते हैं, यह भी बहुत बड़ी कमी है आपको इससे भी दूर करना होगा आपको अपनी सफलताओं को भी गुपत रखना होगा गुपत रखना नहीं जानते हैं तो उसे सीखना होगा यह आपके लिए बेहदी आवस्चक है वरना लोगों की बूरी नजर आपके उपर पड़ती रहती है और आपके सफलताओं को सफलता में बदल जाती है फिर आपका मजाग बनता है फिर आपको मन ही मन बहुत पूरा लगता है तो आपको अपने इसादत को भी सुधारना होगा अपनी छोटी छोटी जो भी सफलताएं हैं वो भी किसी को नहीं बतानी होगी जब आपके सफलता एक बड़ा रूप ले लेगी तो लोगों को अपने आप पता चल जाएगा आपको किसी को भी कुछ भी कहने की कोई कहने सुनने की अवैसर कता नहीं है दोस्तों आपको दूसरों पर अंदविश्वास करना छोड़ना होगा दोस्तों यह दोस्तों आप भरोसा तो करेंगे कि संसार में भरोसे के बिना तो कोई कार हो ही नहीं सकता तो अब भरोसा जरूर करें लेकिन आप सतर्कता भी बरतें आप आखें मूंद करके किसी पर भी भरोसा ना करें दोस्तो भगवान की यही लिला है कि हमें जीवन में कुछ नया प्राप्त करने के लिए पुराना छोड़ना पड़ता है यदि हम अपने पुराने रिष्टे नातों को या फिर अपने पुराने समंदों को और आदतों को पकड़ कर बैठेंगे तो हम कुछ नया कैसे प्राप्त कर सकते हैं साथ ही हमारे हाथ पहले से ही भरे रहेंगे तो आपको अपने इन रिष्टे नातों से दूरी बनानी है, उन्हें छोड़ना है, जो आपको समय आने पर धोखा देते हैं, दगा दे देते हैं, पीठ पीछे आपकी बुराया करते हैं, उन आदतों को भी छोड़ना होगा, जो आपकी तरक्की में, आपकी उन्नती में भगवान को ऐसे ही लोग प्रिय होते जो संकल्फ के होते हैं जी अमित्रों भगवान स्री-राम जी तब बने जब उन्हें सैयम के साथ 14 साल का बनवास निबाया और संकल्फ के साथ जीवन भर अधिक बनी रही तो एपने जीवन में कुछ भी हासिल करने के लिए तयागना जरूरी होगा और सयम से काम करना ही होगा संकल्प के साथ आगे बढ़ना होगा दोस्तों एक बात हम आपको बता दें कि आप और मन ही मन बहुत अकेला पैन महसूस करते हैं आपका सुभाव को जिस प्रकार का है कि आपका वेक्तितों को जिस प्रकार का होता है कि लोग आपसे जल्दी आकरसित होते हैं लोग आपसे जल्दी बात करना चाहते हैं और आप इसी बात में फच जाते हैं क्योंकि लोग जब आपके नजदीक आते हैं तो आप तुरंत अकेलापन दूर करने के लिए उनसे सचा प्रेम करने लगते हैं उनसे सचाई के साथ जुड़ जाते हैं और अपने मन की राज उन्हें बताने लग जाते हैं जो बहुत बड़ी गलती होती है और समय आने पर ऐसे लोग आपका अपना असली रंग दिखाते हैं और आप बहु बड़ी चोट वो लोग पहुँचाते हैं तो दोस्तों आपको यह समझना होगा कि आपका जो अकेलापन है जो आपको महसूस हो रहा है वो आपके अनुभवों से आपको हासिल हुआ है और याद रखिए कि सफलता की चोटी पर हमेशा एक इंसान की जगह होती है वह इंसान आप स्वेंग है तो इसवर ने खुद आपको अकेला पन दिया है आपको अकेला किया है इस संसार से अलग किया है क्योंकि वह आपको सफलता की उची चोटी पर पहुँचाना चाहता है तो कदम आगे रखें सफलता आपको निश्चित मिलने वाली है और यह हमारा आपके पक्का वादा है और दावा भी है आपकी रासी के जातक जीवन में बहुत बड़ी सफलताएं हासिल करते हैं और बहुत उचे मुकाम तक पहुंचते भी हैं इसलिए दोस्तों आप फिजूल की बातों में अभी अपना वक्त बरबाद न करें समय को नश्ट न करें और अगर क जानते हैं कि आपके जीवन की सबसे ज्यादा प्रिशानी वाले कौन लोग होते हैं तो ऐसे लोग होते हैं जो आपको समय के अपने वर बदल नहीं जानते हैं यह हैं यही समय का खेल है यही इछ़र का खेल के जातक समय के अनुषार अपने आपको बदलना अच्छी तरह से जानते हैं और अनुभव के अधार पर आगे बढ़ना भी अच्छी तरह से जानते हैं तो दोस्तों हम बात करेंगे कि यदि आपके प्रेम जीवन काफी खराब चल रहा है यानि परिसानिया चल रही है या व विडियो काफी लंबी हो चुकी है विडियो को यहीं पर हम विराम करेंगे और अगर आपका कोई सवाल है या हम से कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दीजेगा इस विडियो को हम यहीं विराम देंगे और तो आपको यह सारी जानकारी पचीस हजार रखते हैं 25,000 तो आप अगर इतना लाइक कर दोगे तो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने प्रेम जीवन में सुधार कर सकते हैं और जो दुस्मन है जो आपके अपने ही दुस्मन है उसके नाम को आप कैसे जानोगे इसके बारे में माता दुर्गा जिनके भी साथ होती हैं उनका कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता है इसलिए आप जरूर माता दुर्गा का नाम कमेंट बॉक्स में पूरे भक्ति भाव के साथ लिखिएगा जैमा दुरुगे अगले ग्यान विर्दक वीडियो में हम मिलते हैं तब तक के लि धन्यवाद